नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड उत्पाद सिपाही बहाली स्थगित, बदलेगी नियमावली। झारखंड में उत्पाद सिपाहियों की नियुक्ति में लगातार हो रही युवाओं की मौत पर संज्ञान लेते हुए मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अगले तीन दिनों के लिए बहाली प्रक्रिया स्थगित करने का निर्देश दिए हैं। इसके साथ ही भविष्य की सभी बहालियों के लिए नियमावली में भी बदलाव करने के लिए निर्देश दिए गए हैं। मुख्यमंत्री ने मौत की घटनाओं पर दुख जताते हुए पीड़ित और शोकाकुल परिवारों को सरकार की तरफ से सहायता पहुंचाने के लिए प्रस्ताव बनाने के भी निर्देश अधिकारियों को दे दिए हैं। इसी बीच सोमवार को भी सिपाही भर्ती दौड़ के क्रम में गिरकर बेहोश हुए पलामू के पांडु निवासी अभ्यर्थी 22 वर्षीय दीपक पासवान की रांची के मेदांता अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। वह 28 अगस्त को पलामू के चियाकी भर्ती केंद्र पर दौड़ के क्रम में बेहोश होने के बाद पाँच दिनों से इलाजरत था। इसके साथ ही 10 दिनों से चल रही झारखंड उत्पाद सिपाही भर्ती दौड़ में शामिल अभ्यर्थियों की मौत का आंकड़ा 12 तक पहुँच गया है। इधर पलामू के चियाकी हवाई अड्डा पर भर्ती कैंप में तैनात झारखंड पुलिस के जवान अजीत कुजूर भी सोमवार को मौत हो गई। वह गुमला के रहने वाले थे और वर्तमान में लातेहार जिला बल में तैनात थे। एक दिन पहले रविवार को दौड़ के क्रम में उन्होंने ड्यूटी भी की थी। अभिभावक एकता मंच के धरना में पहुँचे जयराम महतो। अभिभावक एकता मंच डुमरी का तीन सूत्री मांगों के समर्थन में अनुमंडल कार्यालय परिसर के समीप अनिश्चितकालीन धरना सोमवार को तेरहवें दिन भी जारी रहा। मंच के अध्यक्ष रामेश्वर महतो व सदस्यों के साथ अब तक डीएससी व बीईओ से हुई वार्ता विफल रही है। बता दें, प्रतिदिन अलग अलग गाँव के लोग धरना में शामिल होकर अपना समर्थन दे रहे हैं। सोमवार को जेबीकेएसए सुप्रीमो जयराम महतो धरना स्थल पहुंचकर अपना समर्थन दिया। उन्होंने मांगों को जायज बताते हुए राज्यपाल को पत्र सौंपने की बात कही। इसके पूर्व स्थानीय सांसद सीपी चौधरी भी धरना में आकर मांगों का समर्थन किया और अधिकारियों से इस पर पहल करने का निर्देश दिए थे। इधर अधिकारी शिक्षक नहीं रहने की बात कह हाथ खड़े कर रहे हैं। धरनार्थियों की मुख्य मांग डुमरी प्रखंड से स्थानांतरित तिरपन शिक्षकों के बदले विद्यालयों में इसी अनुपात में शिक्षकों की पदस्थापना, स्कूलों में विषयवार पढ़ाई व लेसन प्लान के तहत बच्चों की पढ़ाई सुनिश्चित करना शामिल है। पोषण सखी ने मुख्यमंत्री का जताया आभार। पोषण सखी को पुनः कार्य करने की स्वीकृति मिलने पर पोषण सखियों में खुशी है। पंचायत भवन गाँव में सोमवार को पोषण सखियों ने आभार समारोह का आयोजन किया गया।
अध्यक्षता पूजा विश्वकर्मा व संचालन रिंकी श्रीवास्तव ने किया। समारोह में पोषण सखियों ने एक दूसरे को मिठाई खिलाई व गुलाल लगाकर पुनः बहाली होने पर बधाई दी। साथ ही साथ मुख्यमंत्री Hemant Soren, मंत्री बेबी देवी, विधायक कल्पना सोरेन, सुदिव्य कुमार सोनू व विनोद सिंह को आभार व्यक्त किया है। पूजा विश्वकर्मा ने कहा है कि आंगनबाड़ी केंद्रों में छोटे छोटे बच्चों की देखरेख, साफ सफाई, स्वास्थ्य की देखभाल करने के लिए वर्ष 2017 में पोषण सखी की बहाली की गई थी। वहीं 1 अप्रैल 2022 को पोषण सखी की बहाली रद्द कर दी गई थी। झामुमो महिला मोर्चा ने भाजपा का पुतला दहन किया। झामुमो महिला मोर्चा ने सोमवार को जेपी चौक पर भाजपा सरकार का पुतला दहन किया है। इसका नेतृत्व झामुमो महिला मोर्चा की जिला अध्यक्ष प्रमीला मेहरा कर रही थी। इससे पूर्व मोर्चा ने जुलूस भी निकाला। जुलूस कार्यालय से निकलकर शहरी क्षेत्र के प्रमुख मार्गों का भ्रमण करते हुए जेपी चौक पहुंचा। यहां पुतला दहन करते हुए भाजपा सरकार के खिलाफ नारेबाजी की गई। प्रमीला मेहरा ने कहा है कि भाजपा सरकार के इशारे पर कोर्ट में रीट याचिका दायर की गई है, उसके विरोध में आज भाजपा सरकार का पुतला दहन किया गया है। Jharkhand राज्य विद्युत नियामक आयोग की जन सुनवाई। Jharkhand राज्य विद्युत नियामक आयोग द्वारा सोमवार को आईएमए भवन में जेबीवीएनएल के वित्तीय वर्ष 2024-25 के प्रस्तावित टैरिफ पर जन सुनवाई की गई। यह इस टैरिफ के लिए अंतिम जन सुनवाई थी। इस मौके पर आए लोगों ने एक स्वर में टैरिफ का विरोध किया है। उनका कहना था कि इसी वर्ष अप्रैल 2024 में नए टैरिफ लागू की गई है, फिर एक ही वर्ष में दूसरी टैरिफ नहीं आनी चाहिए। बिजली निगम की ओर से कहा गया है कि बेहतर बिजली आपूर्ति के लिए निरंतर आधारभूत संरचना पर काम करना होता है। अंडरग्राउंड केबलिंग से लेकर ग्रिडों और सब स्टेशनों का निर्माण प्रस्तावित है। ऐसे में बड़ी रकम की जरूरत होती है। बिजली टैरिफ मिलेगा तभी यह काम हो पाएगा। रांची नगर निगम के 2300 सफाई कर्मचारी हड़ताल पर। पांच सूत्री मांगों को लेकर नगर निगम के सफाई कर्मचारी सोमवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। इससे पूरे शहर की सफाई व्यवस्था बेपटरी हो गई है। सफाई कर्मियों के नहीं आने से लोगों के घरों में जमे कचरे को सड़कों पर ही जहां तहां फेंक दिया गया है। इधर हड़ताल पर गए कर्मियों से प्रशासन संदीप सिंह की वार्ता बेनतीजा रही है। सफाई कर्मियों के हड़ताल पर जाने के असर का अनुमान इससे भी लगाया जा सकता है कि राज्य गठन के बाद पहली बार सीएम हाउस और राजभवन से भी कचरे का उठाव नहीं हुआ है। बता दें, रांची नगर निगम सफाई मजदूर संघ के बैनर तले सभी सफाई कर्मी नागा बाबा खटाल स्थित वेजिटेबल मार्केट में जुटे। यहां सफाई कर्मियों के साथ ड्राइवर और सुपरवाइजर भी धरना पर बैठे। कैंसर मरीजों को इलाज के लिए 15 लाख देगी Jharkhand सरकार। Jharkhand में अब सरकार कैंसर मरीजों के इलाज के लिए 15 लाख रुपए तक की सहायता उपलब्ध कराएगी। मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी योजना में कैंसर को शामिल करते हुए सरकार ने यह सुविधा दी है, जिसका लाभ 8 लाख रुपए तक वार्षिक आय वाले मध्य वर्गीय परिवार भी उठा सकेंगे।
अभी तक आयुष्मान योजना के तहत पाँच लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा ही लोगों को मिल रही थी। बता दें कि झारखंड सरकार ने गंभीर बीमारी समेत सभी बीमारियों के इलाज के लिए पंद्रह लाख रुपए की सहायता योजना हाल ही में लागू की है। हालांकि इसका लाभ सिर्फ राशन कार्डधारी उठा सकते हैं। मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी योजना के साथ यह शर्त नहीं है। हजारीबाग में 20 परिवार के 100 लोग करेंगे घर वापसी। हजारीबाग जिले के इचाक प्रखंड के बरका खुर्द गांव में ईसाई बन चुके 20 परिवारों के 100 से अधिक लोग मंगलवार को सनातन धर्म में घर वापसी करेंगे। यह निर्णय रविवार को बरका खुर्द शिव मंदिर में आयोजित महापंचायत में लिया गया। घर वापसी करने वाले लोग सहील कला के ममरा टोला के हैं। बता दें, महापंचायत में बरका खुर्द व उससे लगे पाँच गांवों के करीब 300 लोग जुटे थे। ईसाई बन चुके लोगों ने घर वापसी की घोषणा की और ओम का उच्चारण भी किया है। महापंचायत में निर्णय लिया गया है कि पांव धोकर घर वापसी कराई जाएगी। इस मौके पर आर्य समाज की बेटियां हवन कराएंगी। चाईबासा में राज्यपाल का ग्रामीणों से संवाद। राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार ने पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत बड़ा कुंटिया पंचायत प्रखंड खुटपनिया में लोगों से संवाद करते हुए कहा है कि लोगों के विकास हेतु विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाएं पूरे देश में संचालित है। सरकार चाहती है कि देश का हर नागरिक प्रगति करे, वे अच्छा जीवन यापन करे, इसलिए आवश्यक है कि सरकार की विभिन्न योजनाओं का लाभ हर पात्र व्यक्तियों को सुलभ हो। उन्होंने संवाद के क्रम में लोगों से स्वच्छ पेयजल, एलपीजी गैस कनेक्शन की उपलब्धता की जानकारी प्राप्त की। उन्होंने लोगों से आवास योजना की उपलब्धता के संदर्भ में चर्चा करते हुए निर्मित आवास की गुणवत्ता के संदर्भ में भी पूछ किया है। वहीं संवाद के क्रम में एक ग्रामीण महिला द्वारा राज्यपाल महोदय का ध्यान आकृष्ट कराते हुए कहा गया है कि पुटीदा ग्राम में जलमीनार से पानी निरंतर गिर रहा है। राज्यपाल महोदय ने इसे गंभीरता से लेने एवं जाकर अवलोकन करने हेतु निर्देशित किया है। रांची में 150 होमगार्ड संभालेंगे ट्रैफिक। रांची में ट्रैफिक ड्यूटी संभालने के लिए 150 होमगार्ड के जवान को प्रशिक्षण दिया गया है, जिसका सोमवार को समापन हो गया। टुरांडा स्थित जैप वन के सभागार में इस प्रशिक्षण कार्यक्रम का समापन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के तौर पर रांची रेंज के डीआईजी अनूप बिरथरे शामिल हुए। इस प्रशिक्षण के दौरान प्रथम स्थान होमगार्ड के जवान नरेंद्र बारी, वहीं द्वितीय स्थान तारामणि कुमारी और तृतीय स्थान संदीप उरांव को पुरस्कृत भी किया गया। सभी प्रशिक्षित होमगार्ड को सुगम यातायात व्यवस्था के लिए विभिन्न पोस्ट और कटिंग में प्रतिनियुक्त किया जाएगा। अभ्यर्थियों की मौत पर सीएम हेमंत ने दिए जांच के आदेश। झारखंड में उत्पाद सिपाही बहाली की शारीरिक दक्षता परीक्षा में लगातार हो रही अभ्यर्थियों की मौत पर cm Hemant Soren ने जांच के आदेश दे दिए हैं। डीजीपी अनुराग गुप्ता ने इसकी पुष्टि भी की है। डीजीपी ने अभ्यर्थियों की दौड़ के दौरान मौत के मामलों को बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बताया है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री ने उन्हें इस मामले की गहन जांच करने का निर्देश दिया है।
डीजीपी अनुराग गुप्ता ने कहा है कि हमने सभी मामलों में यूडी केस दर्ज किए हैं और पोस्टमार्टम करवाए जा रहे हैं। हम यह जानने का प्रयास कर रहे हैं कि अभ्यर्थियों की मौत किसी बीमारी के कारण हुई है या व्यवस्था में किसी कमी के कारण, या फिर किसी अभ्यर्थी ने कुछ ऐसा सेवन किया जिससे उसके साथ यह घटना घटी है। बता दें, डीजीपी अनुराग गुप्ता ने भर्ती केंद्र पर व्यवस्था की तारीफ भी की थी और कहा है कि सभी जरूरी सुविधाएं की व्यवस्था की गई है। उन्होंने बताया है कि केंद्र पर पीने का पानी, शौचालय, डॉक्टर, नर्स, ओआरएस और जरूरी दवाओं की व्यवस्था भी की गई है। डीजीपी हर जिले के थानों का करेंगे दौरा। प्रदेश में कानून व्यवस्था की समीक्षा और आम जनता की समस्या को जानने के लिए डीजीपी अलग अलग जिलों में दौरा करेंगे। सोमवार को डीजीपी अनुराग गुप्ता ने इसकी जानकारी दी है। इस दौरान वो पुलिस थाना भी जाएंगे। जिलों की विजिट के दौरान वहां के कमजोर वर्गों, महिला और बच्चों के विरुद्ध अपराध एवं साइबर सुरक्षा से मामलों पर नियंत्रण के लिए किए जा रहे प्रयासों के साथ उनके लंबित मामलों की जानकारी लेंगे। मादक पदार्थों से संबंधित मामलों की स्थिति और अन्य गंभीर अपराधों पर नियंत्रण की भी समीक्षा करेंगे। बता दें, डीजीपी अनुराग गुप्ता ने कहा है कि 10 सितंबर को हर जिले में जनता दरबार लगेगा। इसे लेकर रोड मैप भी तैयार कर लिया गया है। आम जनता और पुलिस के बीच के गैप को खत्म करने के लिए जनता दरबार का आयोजन किया जाएगा। रेलवे में ग्यारह हजार पदों पर भर्ती के लिए 14 सितंबर से आवेदन शुरू। रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस भर्ती के तहत दस हजार से भी अधिक पदों पर वैकेंसी जारी की गई है। बता दें, रेलवे भर्ती बोर्ड ने विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किया है। इस भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया चौदह सितंबर से शुरू कर दिया जाएगा। योग्य उम्मीदवार संबंधित वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। भर्ती से संबंधित योग्यता और आयु सीमा की जांच कर ले। वहीं शैक्षणिक योग्यता में बारहवीं पास या ग्रेजुएशन तथा पोस्ट ग्रेजुएशन कर चुके उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। उत्पाद सिपाही दौड़ ड्यूटी में तैनात जवान की गई जान। झारखंड उत्पाद सिपाही बहाली दौड़ के दौरान पलामू के चियांकी हवाई अड्डा में ड्यूटी के बाद कैंप में रविवार रात में लातेहार जिला पुलिस बल के आरक्षी बयालीस वर्षीय अजीत कुजूर की मौत हो गई। सूचना मिलने के बाद सोमवार को पुलिस ने शव को कब्जे में ले लिया और एमएमसीएच में पोस्टमार्टम कराया है। बता दें, अजीत कुजूर गुमला के भरनो सिक्की थाना क्षेत्र के संसेर गांव का निवासी है। फिलहाल वह लातेहार में पोस्टेड था। शव का पोस्टमार्टम कराकर उसे लातेहार पुलिस बल को सौंप दिया गया। लातेहार पुलिस मेंस एसोसिएशन के सचिव जितेंद्र यादव ने बताया है कि डीआईजी के आदेशानुसार लातेहार पुलिस लाइन में पोस्टेड आरक्षी अजीत कुजूर को चियांकी हवाई अड्डा में उत्पाद सिपाही बहाली दौड़ के ड्यूटी में लगाया गया था। रविवार दिन में ड्यूटी के बाद कैंप में गया, जहां रात में वोमिटिंग होने लगा, जिसके बाद डॉक्टर के परामर्श के बाद दवा खाया, जिसके बाद सो गए।
Jharkhand मौसम में हुआ बदलाव। Jharkhand में एक बार फिर से मानसून सक्रिय हो गया है। रांची के कई इलाकों में अच्छी बारिश हुई है। बारिश होने से मौसम सुहाना हो गया। मौसम केंद्र के माने तो 6 सितंबर तक कई स्थानों में बारिश देखने को मिल सकती है। इस दौरान आसमान में बादल छाए रह सकते हैं। मौसम केंद्र की माने तो राज्य में अगले तीन दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट हो सकती है, लेकिन उसके बाद भी सामान्य रहने की स्थिति होगी। मौसम विभाग ने वज्रपात की भी चेतावनी दी है और बारिश के दौरान खुले में रहने को मना किया है। वहीं किसानों को खेत से दूर रहने की भी सलाह दी गई है। पारसनाथ रेलवे स्टेशन पर ठहरने लगी वंदे भारत। रांची वाराणसी वंदे भारत एक्सप्रेस का ठहराव सोमवार से पारसनाथ रेलवे स्टेशन पर शुरू हुआ है। रेलवे ने इसे लेकर समारोह का आयोजन किया। सोमवार की सुबह सात पचपन पर ट्रेन स्टेशन पर रुकी। यहाँ Jharkhand की महिला एवं बाल विकास मंत्री बेबी देवी और सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी ने हरी झंडी दिखाकर ट्रेन को वाराणसी के लिए रवाना किया। मंत्री बेबी देवी ने कहा है कि इस ट्रेन के ठहराव से आम लोगों, खासकर जैन तीर्थार्थियों को काफ़ी सुविधा होगी। लोग कम समय में पारसनाथ से रांची या वाराणसी जा सकते हैं। उन्होंने ट्रेन के किराए पर पुनर्विचार करने की मांग की है ताकि सामान्य लोग भी इसमें यात्रा कर सके। बता दें, सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी ने कहा है कि आज बहुत ही खुशी का दिन है। रांची वाराणसी वंदे भारत एक्सप्रेस जब से चलती है तभी से जैन समाज और स्थानीय लोग इसके ठहराव की मांग कर रहे थे। Jharkhand परिवर्तन के लिए तैयार चंपई सोरेन। झामुमो छोड़ बीजेपी में शामिल होने के बाद पहली बार पूर्व Cm champai Soren सोमवार को सरायकेला के राजनगर पहुँचे। चंपई सोरेन का पार्टी नेताओं ने भव्य स्वागत किया। चंपई सोरेन ने कहा है कि सरायकेला खरसावां आगमन पर बड़ी संख्या में स्वागत के लिए जुटी जनता का उत्साह बताता है कि Jharkhand परिवर्तन के लिए पूरी तरह से तैयार है। इस दौरान शायराना अंदाज में उन्होंने कहा है, मैं अकेला ही चला था जानिब ए मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और करवा बनता गया। हेसल में राजनगर बीजेपी पूर्वी मंडल के अध्यक्ष खिरोद महतो के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने चंपई सोरेन का बैंड बाजा पटाखे फोड़कर फूलमाला एवं अंगवस्त्र देकर स्वागत किया है। भ्रष्टाचार पर बोले राज्यपाल, मोदी सरकार में खाते में आ रहे पूरे पैसे। Jharkhand के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार ने देश के पूर्व के प्रधानमंत्री सरकार के क्रियाकलापों पर सवाल खड़ा करते हुए और भ्रष्टाचार पर किसी का नाम लिए बगैर कहा है कि केंद्र सरकार द्वारा किसी योजना के लिए पहले सौ पैसे भेजा जाता था तो नीचे केवल पंद्रह पैसे ही पहुँचता था। अब नरेंद्र मोदी की सरकार में योजना के पूरे पैसे लाभुकों के बैंक खाते में पहुँच रहे हैं। वे पूर्वी सिंहभूम जिले के जमशेदपुर प्रखंड के सुदूर हुरलुंग पंचायत भवन में संवाद कार्यक्रम में अपनी बात रख रहे थे। उन्होंने स्वयं सहायता समूह की महिलाओं, किसानों, बुनकरों व कामगारों को संबोधित करते हुए कहा है कि सरकार की विभिन्न योजनाओं का क्रियान्वयन उनके गांव घर में कैसे हो रहा है, कहीं कोई दिक्कत या परेशानी है तो बताएँ। संवाद में जिले के सभी वरीय पदाधिकारी भी आए हुए हैं। समस्याओं को सुनने, समस्या का तुरंत समाधान करवाया जाएगा।
Jharkhand में मुखिया, पंचायत सचिव और रोजगार सेवक हड़ताल पर। Jharkhand में मुखिया से लेकर पंचायत सचिव और रोजगार सेवक तक हड़ताल पर हैं। इसका सीधा असर पंचायतों के कामकाज पर दिख रहा है। पंचायतों के कई महत्वपूर्ण कार्य ठप हो गए हैं। आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम पर भी इसका असर पड़ रहा है। मुखिया की हड़ताल से सरकार की कई महत्वपूर्ण योजनाओं के आवेदन आगे नहीं बढ़ पा रहे। Jharkhand के तेरह जिलों में ग्राम सभा का पूर्ण अधिकार मुखिया को ही है। ऐसे में इससे संबंधित कार्य प्रभावित होंगे। कर्मियों ने बताया है कि पंचायत सचिव, मुखिया और रोजगार सेवक पंचायत भवनों की रीढ़ हैं। वही पंचायत भवनों का संचालन करते हैं। तीनों हड़ताल पर हैं और पंचायत भवन में ही सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम का संचालन हो रहा है। धन्यवाद।